नमस्कार मैं भी बेकानंद और आप देख रहे है निज फोर नेशन आज बिहार विधान सभा उप्चनाव का रिजल्ट काउंटिंग हो रहा है और थोड़ी देर के बाद रिजल्ट सारुजनिक हो जाएगा लेकिन अब तक की जो जानकारी है उसके अनुसार सत्तधारी की अगर हम बात करें तो इन दोनों सीटों में कॉंग्रेस यो अन बाकी दल जो है वो कहीं नहीं है ना तो कॉंग्रेस कहीं लडाई में है ना लोजपा राम विलास की पार्टी जो है वो कहीं है दोनों की स्थिती बेहद ही खराब है एक जगा पर तो नोटा और कॉंग्रे का जो वोट है वो करीब करीब बराबर है वही हाल लोजपा का भी है कूल मिला करके कहें तो लोजपा कॉंग्रेस की स्थिति बेहत खराब है इस बार इस पर कॉंग्रेस ने अपने दम पर चुनाव लड़ने की घोसना की और दोनों सीटों पर अपने प्रत्यासी उतारे हाल ही में कॉंग्रेस में सामिल हुए कनहिया कुमार एंड उनकी कंपनी जो थी चुनाव प्रचार के लिए भी यहां पे आई पटना में बजापता बड़ा कारिकरम करके उन्हें सम्मानित किया गया और फिर वे जनता की अदालत में जनता के चुनाव प्रचार में वे गए लेकिन उसका भी कोई असर यानि कि कनहिया कुमार का भी कोई असर होते हुए नहीं दिख रहा है कुशेस्वार अस्थान में जहां से कॉंग्रेस पाटी ने पूरी ताकत जोग दी थी तमाम बड़े नेता राहूल गांधी और सोनिया गांधी को छोड़ दिया जया तो बाकी के जो दुसरे दर्जे और तीसरे दर्जे के जो नेता थे वे तमाम नेताओं ने पूरी ताकत जोग दी कुशेस्वार अस्थान में तारापु में भी ताकत लगाया गया लेकिन कहीं भी कॉंग्रेस अपनी छाप छोड़ते हुए नहीं दिखी कॉंग्रेस ने इस बार राजद को सबक सिखाने के लिए दोनों सीटों पर अपने उमिद्वार उतारे लेकिन कनहिया कुमार अस्टार प्रशारक बन करके मैदान में उतरे लेकिन उनकी कहीं कोई छाप होते हुए नहीं देखी सबसे पहले अभी हम वर्तमान इस्थिती के बारें बता देते हैं कि इन दोनों सीटों पर राजद कैंडिडेट या फिर जेडिव कैंडिडेट या बाकी कैंडिडेट की क्या इस्थिती है इन तमाम बातों के बारे में आपको हम पहले जनकारी दे देते हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कुशेस्वर अस्थान सीट की, कुशेस्वर अस्थान सीट में जेडिव करीब कर निर्णायक बढ़त की ओर है, जेडिव कैंडिडेट अमन भूसन हजारी जो ससी भूसन हजारी के बेटे हैं, ससी भूसन हजारी वहां से लगातार चुनाव जितते रहे थे, 2015-2020, लेकिन 2021 में उनका निधन हो गया, जेडिव के विधायक थे, उनके निधन से खाली हुई सीट पर उनके बेटे अमन भूसन हजारी चुनावी मैदान में है, जेडिव ने अपने कंडिडेट को जिताने की पूरी ताकत लगाई और अभी जो इसीती है, निर्नायक बढ़त की और यानि की निर्नायक जीत की और जेडिव केंडिडेट बढ़ रहे हैं, पंदरह राउंड का फिगर जो है, वो अभी तक चुनाव आयोग की तरफ से जारी किया गया है, उसमें अमन भूसन हजारी को 49 400,300 यानि कि 40,000 वोट अमन भूसन हजारी जो जेडिव केंडिडेट हैं, उन्हें मिला है, जबकि मुख्य प्रतिद्वंदी राजद, राजद के जो केंडिडेट हैं, गनेश भारती, उन्हें 32,247 मत मिले हैं, यानि कि करीब-करीब 7,000 से अधिक मतों से जेडिव दें, तो बाकी का जो 12-13 राउंड है, उन तमाम चरणों में जेडिव केंडिडेट लगतार आगे रहे हैं, और यहां फासला 7,000 वोटों का हो गया है, यानि कि जेडिव केंडिडेट की सितिक काफी बेहतर है, 23 राउंड होने की संभावना है, कुछ सवर अस्थान में 23 र राउंड के बारे में जानकारी आ गई है, 15 राउंड में जेडिव केंडिडेट ने निरनायक बढ़त ले ली है, इस्तिति हलाकि रिजल्ट तो भी घोसित नहीं हुआ है, लेकिन रिजल्ट से पहले ही उन्हें बधाई मिलने का सिलसिला भी सुरू हो गया है, जीतना मांज जो बिहार के पूरो मुखमंत्री है, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के अध्याक्ष हैं और एंडिये के सहयोगी हैं, उन्होंने बधाई दे दिया और कहा है कि वहां मुशहर जाती का जो वोट है, जो मांजी जाती का वोट है, उन्होंने कर्तब दिखाया और इसकी जीत एक तरह से असपस्ट है, अब जरह तारापूर में आई है, तारापूर में थोड़ी गिंती सुलो है, अभी तक की जो जानकारी है, उसमें आठ जो चुनावायों की तरफ से जानकारी दी गई है, उसमें आठ चरण का जो टैली है, जो परसेंट है, जो वोटिंग है, उसके बारे में जानकारी दी गई है, उसमें जेडिव कंडिडेट पिछड रहे हैं, दरसल इस seat पर मेवा लाल चौधरी 2015 में चुनाव जीते थे, 2020 में में चुनाव जीते और 2010 में, 2010 में यहां से नीता चौधरी मेवा लाल चौधरी की पत्नी चुनाव जीती थी, यानि कि 2010 स लेकर के अब तक उस सीट पर जेडिव का उमिद्वार जीतते हुए आया इस बार चुकी 2020 में मेवालाल चौधरी के जीतने के बाद उनकी मिर्तु 2021 यानि इसी साल उनकी मिर्तु हो गई थी कोरोना की वज़ा से उसके बाद खाली हुई सीट पर इस बार चुनाव हो रहे हैं म पर वे चुनावी मैदान में हलाकि वे अभी भी पिछड़ रहे हैं करीब 2,000 करीब 2600 वोट से जो आठ राउंड का फिगर नौ राउंड का जो फिगर आया है उसमें करीब 2684 मतों से जेडिव के कैंडिडेट पिछड़ रहे हैं वहां से जो अरुन कुमार है राजद निसमत यानि की कूल मिला करके करीब 2700 मतों से जेडिव कैंडिडेट पिछड़ रहे हैं देखिए या जो पूरा चुनाव था या फिर जो चुनाव के बाद की जो राजनीती होने वाली है जेडिव के लिए काफी आम है क्योंकि जो दोनों सीटे हैं जिन दोनों सीटों प जेडिव कैंडिडेट को मिल गई है लेकिन तारापूर की इस्तिती थोड़ी नेक टू नेक फाइट यानि की बराबरी का फाइट चल रहा है जेडिव कैंडिडेट थोड़ी मार्जिन से अभी पीछे हैं हलाकि वहां पर अभी सिर्फ और सिर्फ आठ राउंड का जो तारापूर में कुमार चंदन है लोग जनसक्ति पार्टी राम विलास के कैंडिडेट उन्हें दो हजार चवहत्तर मत मिले हैं कॉंग्रेस की अगर हम बात करें तो कॉंग्रेस के राजेश कुमार मिस्रा जो ब्रम्भन समदाय से आते हैं कॉंग्रेस ने वहाँ पर गेम खेला था और जो एंडिए का जो कैडर वोट होता है उसके उस समाज से उमिदवार उता रहा था कि ताकि एंडिए केंडिएट को नुकसान हो उन्हें सिर्फ और सिर्फ सात सो बानवे मत मिले हैं अभी तक का जो की जो जनकारी है 732 मत मिले हैं और नोटा को 773 मत यानि कि कॉंग्रेस और नोटा के बीच व्राबरी की लड़ाई है नोटा में भी 773 मत गया है जबकि Congress Candidate को 792 मत मिले है यानि कि Congress Candidate की सिती काफी खराब है पुशेस्वर अस्थान में अगर हम कुशेस्वर अस्थान की बात करें तो 15 राउंड के बाद Congress Candidate अतिरेग कुमार थे वहाँ पर चुकि कुशेस्वर अस्थान में अतिरेग कुमार को लेकर के Congress नेताओं ने पूरी ताकत जोकी थी तो उन्हें 3560 मत अभी तक मिले हैं जबकि लोजपा जो लोग जनसक्ती पार्टिया अनु अंजु देवी उन्हें 488 मत मिले हैं कि Congress Candidate को लोजपा Candidate से कम मत मिले हैं जबकि वहाँ नोटा को 1981 मत मिले हैं तो कूल मिला करके कहें तो इस्थिती Congress के लिए काफी खराब रहा हलाकि लोजपा के इस्थिती भी काफी खराब रही तारा पूरसीट लोजपा के जो सुप्रीमों है लोजपा रामविलास गूट के जो सुप्रीमों है चिराग पासवान उनके संसदिय छेतर में आता है हलाकि कुछ सेस्वर अस्थान में 5000 के करीब वोट मिलते हुए दिखा है लोजपा राम विलास को तो यही इस्थिती है कूल मिला करके अभी की जो हम बात करें तो एक सीट पर निर्नायक बढ़त की और जेडियू बढ़ गया है दूसरी सीट पर जो मारजिन है मारजिन अभी 2000 के आसपास का है उसमें राज़त केंडियेट की बढ़त है जेडियू केंडियेट दूसरी नमबर पर है लेकिन इन दोनों के बीच जो सबसे अहम बात है कि कॉंग्रेस कहीं नहीं दिख रही है कॉंग्रेस ने पूरी ताकत जोग दी थी लेकिन इस पूरी लड़ाई में लड़ाई आमने सामने की है एक तरफ एंडिये है दूसरी तरफ राजद और उसके जो छोटे सहयोगे दल यानि कॉंग्रेस पार्टी भागपा माले जो चार दलों का जो गटबंधन था उसमें कॉंग्रेस को माइनस कर दिये जाए तो कॉंग्रेस को छोड़ करके राजद के साथ भागपा माले CPI और CPM यानि की चार दलों का गटबंधन कॉंग्रेस सकेले चुनाव लड़ रही थी लोजपार रामिला सकेले चुनाव लड़ रही थी इन दोनों की सिती खराब है सीधी लड़ाई NDA वर्सेस राजद है और दोनों सीटों पर लड़ाई तगड़ी है हलाकि एक सीट पर तो असपस्ट तौर पर दिख रहा है कि वहाँ पर जेडियू कंड़ेट की जीत होते हुए दिख रही है दूसरे कंड़ेट पर मार्जिन काफी कम है यानि की लड़ा